नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य प्रधानमंत्री Narendra Modi पर आपत्तिजनक और उकसावे वाला बयान देने के मामले में कांग्रेस नेता और पूर्व मंत्री राजा पटेरिया के खिलाफ आज मध्य प्रदेश के पन्ना जिले में मामला दर्ज कर लिया गया है। पूर्व कांग्रेस मंत्री राजा पटेरिया ने मोदी की हत्या की बात कही एवं बाद में कहा कि हत्या का मतलब चुनाव में हराना। दमोह निवासी श्री पटेरिया के खिलाफ जिले के पवई थाने में मामला दर्ज किया गया है। उन पर धारा चार सौ इक्यावन, पाँच सौ चार और 506 समेत कई अन्य धाराओं में मामला दर्ज किया गया है। गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने संवाददाताओं से चर्चा के दौरान कहा कि उन्होंने पटेरिया का बयान सुना, इससे स्पष्ट हो रहा है कि ये महात्मा गांधी की कांग्रेस नहीं, इस कांग्रेस की इटली से संबद्ध मुसोलिनी वाली मानसिकता है। उन्होंने कहा कि पूर्व मंत्री ने प्रधानमंत्री के खिलाफ बेहद आपत्तिजनक बयान दिया है। वे इस मामले में उनके खिलाफ प्राथमिकी दर्ज करने के जिला पुलिस अधीक्षक को निर्देश दे रहे हैं। इंदौर के शासकीय नवीन लॉ कॉलेज में धार्मिक कट्टरता फैलाने के मामले में पुलिस ने चार लोगों के खिलाफ केस दर्ज किया है, जिसमें से दो आरोपियों तक पुलिस पहुँच चुकी है, वहीं दो आरोपी अभी फरार हैं। कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर इनामुर रहमान और एक शिक्षक की तलाश में पुलिस की टीम जुटी हुई है। साथ ही सामने आई दूसरी विवादित किताब के प्रकाशक को ढूँढने के लिए भी टीम प्रयागराज भेजी है। फिलहाल दूसरी किताब का प्रकाशक पुलिस की गिरफ्त से दूर है। इंदौर के सत्य साईं चौराहे पर रूल्स तोड़कर जा रहे एक कार सवार को पकड़ने के लिए ट्रैफिक पुलिस के हेड कांस्टेबल ने अपनी जान की भी परवाह नहीं की। दरअसल रोकने के लिए वह कार के आगे आ गए। कार न रुकने पर बोनट पर चढ़ गए, इसका ड्राइवर पर कोई फर्क नहीं पड़ा। वह चार किलोमीटर तक कार को भगा ले गया। बाद में दूसरे कांस्टेबल ने बाइक से पीछा करके कार को रुकवाया। ट्रैफिक सूबेदार सुरेंद्र सिंह ने बताया कि आरोपी के पास से पिस्टल मिली और वह लाइसेंसी है। रीवा शहर की समान थाना पुलिस ने वाहन चोर गिरोह का पर्दाफाश किया है। पुलिस के मुताबिक दिन भर में रेकी और रात में चोरी करने वाले गिरोह के चार बदमाश गिरफ्तार हुए हैं, जिनके कब्जे से सात चार पहिया व छह मोटरसाइकिलें जब्त की गई हैं। हालाँकि गिरोह का एक चोर फरार है। फरार बदमाश की गिरफ्तारी के लिए पुलिस की टीम लगी है। रीवा जिले में 11 दिसंबर को शहर से देहात तक पुलिस का काम्बिंग गश्त अभियान चलाया गया। यहां करीब 30 थानों की पुलिस ने अलग अलग टीम बनाकर सुबह रवाना हुई। रात 10 बजे तक अंठावन स्थायी और 123 गिरफ्तारी वारंटी तामील कराए। साथ ही एक फरार आरोपी को गिरफ्तार करने में सफलता मिली है। वहीं जिला बदर के 18 आरोपियों के घर जाकर पुलिस टीम ने चेक किया है।
जबलपुर रेल मंडल के कटनी सतना रेलखंड पर मैहर के पास पकरिया और झुकेही के बीच रविवार की रात मालगाड़ी के दो डिब्बे पटरी से उतर गए। हादसे में कोई जनहानि नहीं हुई, लेकिन रेल ट्रैक को क्षति पहुँची है। हादसे की सूचना मिलते ही रेलवे के अमले ने मौके पर पहुंचकर रिस्टोरेशन का काम शुरू कर दिया है। डिरेलमेंट का असर इस रेल मार्ग पर चलने वाली कुछ यात्री ट्रेनों पर पड़ा है। रीवा जिले में एक दिवसीय प्रवास पर आए उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने मॉडल साइंस कॉलेज में चार सौ अड़सठ दशमलव चार सात लाख रुपए की लागत से बने क्लासरूम का उद्घाटन किया। बताया गया कि उच्च शिक्षा विभाग के विश्व बैंक परियोजना के अंतर्गत आईडीपी के तहत शासकीय आदर्श विज्ञान महाविद्यालय में तीन सौ तिहत्तर दशमलव तीन छः लाख रुपए की लागत के नवीन भवन और पंचानबे दशमलव एक एक लाख रुपए की लागत से क्लासरूम के निर्माण कार्य का लोकार्पण किया। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।